नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर वरुण प्रभा और स्वागत करती हूं आप सभी लोगों का अपने इस चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ck mb blood test के बारे में। सी के यानी कि क्रिएटिन काइनेज या फिर सी पी के यानी कि क्रिएटिन फॉस्फोकाइनेज, ये दोनों एक ही नाम है। आ, ये एक तरीके का एंजाइम होता है जो कि हमारे हार्ट, ब्रेन और स्केलेटल मसल में पाया जाता है। तो अगर किसी भी इनमें से किसी भी मसल में कोई इंजरी हुई है, कोई डैमेज हुआ है और किसी भी तरीके की कोई परेशानी हुई है, तो जो सी पी के यानी कि सी के का जो लेवल होता है वो ब्लड में बढ़ जाता है। तो ब्लड में अगर इसकी जो क्रिएटिन काइनेज की वैल्यू बढ़ी हुई आ रही है तो वो सजेस्टिव होती है कि हार्ट मसल या फिर किसी और मसल का कोई ना कोई डैमेज हुआ है। तो जो ck mb होता है ये सी के का जो तीन फॉर्म्स होते हैं उनमें से एक होता है और ये हार्ट मसल का स्पेसिफिक होता है। तो इस टेस्ट के द्वारा ये डिस्टिंग्विश किया जाता है कि जो प्रॉब्लम है वो हार्ट मसल में है या फिर स्केलेटल मसल में है। और कई बार ये Heart attack को चेक करने के लिए भी, डिटेक्ट करने के लिए भी ये टेस्ट किया जाता है, या फिर ये चेक करने के लिए कि सेकंड और सब्सिक्वेंट Heart attack है यानी, ये सारी चीज़ें चेक करने के लिए भी ये test ck mb test करवाया जाता है। तो आज के अपनी इस वीडियो में हम इसी ck mb के बारे में डिटेल से डिस्कस करेंगे, इसके बारे में जो बेसिक जानकारी है उसको समझने की कोशिश करेंगे कि ये टेस्ट क्या होता है, इसको क्यों करवाया जाता है, कब करवाया जाता है और इसका जो रिजल्ट होता है उससे क्या समझते हैं। लेकिन आगे बढ़ने के पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी कर लें ताकि आपका कोई भी अपडेट मिस ना हो और मैं आप तक ऐसे ही अलग-अलग जो मेडिकल टेस्ट हैं, इन्वेस्टिगेशंस हैं या कई तरह की बीमारियां हैं उनकी जो जानकारियां हैं वो लेकर आती रहूँ। तो शुरू करते हैं। अच्छा, मान लीजिए कि अगर किसी व्यक्ति का जो सी के या सी पी के का वैल्यू है वो नॉर्मल से बढ़ा हुआ आ रहा है और साथ ही साथ एक्चुअली क्या होता है इस टेस्ट में सी के का जो वैल्यू है वो तो बढ़ा हुआ आता है, लेकिन जो जब हम सिंपल CPK blood test करवाते हैं तो उसमें ये नहीं पता चलता कि कौन से मसल का डैमेज हुआ है। उसमें ये ओवरऑल होता है कि किसी मसल का डैमेज हुआ है, तो उसको डिस्टिंग्विश करने के लिए जो इसके अलग तीन फॉर्म्स होते हैं उनको फर्दर टेस्ट किया जाता है। तो मान लीजिए अगर किसी व्यक्ति का सी पी के का वैल्यू एलिवेटेड है, साथ ही साथ उसको चेस्ट पेन हो रहा है, तो ये टेस्ट फर्दर किया जा सकता है ck mb test, ताकि ये कंफर्म किया जा सके कि जो व्यक्ति को चेस्ट पेन हुआ था वो Heart attack ही है या नहीं है। तो इससे ये कंफर्म हो जाता है कि जो वैल्यू बढ़ी हुई है सी के की या फिर सी पी के की, वो स्केलेटल मसल के डैमेज की वजह से थी या फिर हार्ट मसल के डैमेज की वजह से थी। तो अब थोड़ा सा समझ लेते हैं जो सी पी के के तीनों फॉर्म्स हैं वो कौन-कौन से हैं और वो किस-किस के लिए स्पेसिफिक हैं। तो जैसे कि जो सी के एम एम है वो स्केलेटल मसल का स्पेसिफिक होता है, वहीं पे सी के एम बी जो है वो हार्ट मसल का स्पेसिफिक होता है और सी के बी बी जो है वो बोन ब्रेन मसल का स्पेसिफिक होता है।
तो जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि जो सीके या फिर सीपीके की वैल्यू है वो ब्लड में एलिवेटेड आती है अगर, तो सजेस्टिव होती है किसी न किसी मसल के डैमेज की। अब वो कौन सा मसल डैमेज हुआ है, या तो ब्रेन का हुआ है या हार्ट का हुआ है या फिर स्केलेटल मसल है, वो ये जो तीनों फॉर्म्स हैं उनको टेस्ट करने के बाद ही कंफर्म हो पाता है। तो जैसा कि हम अपने इस वीडियो में बात कर रहे हैं ck mb के बारे में, ck mb blood test के बारे में, तो ये जो ck mb है ये स्पेसिफिक है हार्ट के मसल के लिए। तो किसी भी कारण से अगर हार्ट मसल का डैमेज हो रहा है तो उसमें जो ck mb की वैल्यू है वो बढ़ी हुई आती है। तो एक्चुअली क्या होता है, Heart attack के लिए और भी जो मार्कर्स हैं उनका यूज़ किया जाता है, जैसे कि ये ट्रोपोनिन टेस्ट है वो सबसे ज़्यादा स्पेसिफिक होता है Heart attack के लिए, तो उसको भी किया जाता है। लेकिन उसके अलावा अगर हम सीके की बात करते हैं तो उसमें जो ck mb है उसको देखा जाता है। अगर किसी पेशेंट को चेस्ट पेन हो रहा है तो जो उसमें ck mb का लेवल है कुछ स्पेसिफिक टाइम के लिए एलिवेटेड होता है। ऐसा नहीं कि चेस्ट पेन हुआ, Heart attack आया तो जो ck mb का लेवल है वो कंटिन्यूसली या परसिस्टेंटली वो एलिवेटेड रहेगा, नहीं, वो कुछ एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड है जिसके लिए, जिसके दौरान वो एलिवेटेड रहता है। मान लीजिए कि अगर किसी पेशेंट को चेस्ट पेन हो रहा है तो जो तीन से छः घंटे का आगे का समय है उसके दौरान जो ck mb है वो बढ़ा हुआ, वो बढ़ता है और अगले जो बारह से चौबीस घंटे हैं उसमें वो पीक पे रहता है। उसके बाद जो अड़तालीस से बहत्तर घंटे का समय यानी कि forty eight to seventy two hours का समय है उसके दौरान वो फिर से बैक टू नॉर्मल हो जाता है। तो ये टाइम पीरियड होता है, इसके दौरान जो ck mb का लेवल है वो बढ़ा हुआ आता है। तो अगर मान लीजिए किसी पेशेंट में सीपीके की वैल्यू बढ़ी हुई है, उसके बाद उसको चेस्ट पेन हो रहा है, उसके बाद हम उसका अगर ck mb चेक करें वो भी एलिवेटेड है, फिर वो नीचे आ जाता है और फिर कुछ समय बाद वो दोबारा एलिवेट हो रहा है, that means वो सेकेंड या सब्सिक्वेंट Heart attack भी हो सकता है। तो ये चीज़ उसका भी सजेस्टिव हो सकता है। हालांकि जो आ, किसी भी तरीके का अगर जो हार्ट मसल है, किसी भी तरीके का इन्फ्लेमेशन है, कोई भी सर्जरी है, कोई भी ट्रॉमा है, कोई भी इस्चीमिक कंडीशन है, इन सारे कंडीशंस में जो ck mb है आ, उसकी वैल्यू बढ़ जाएगी। साथ ही साथ जो स्ट्रेनस एक्सरसाइज है उसके दौरान जो C K M B, C K M M के साथ ck mb भी बढ़ा हुआ आ सकता है, बट वो इतना ज़्यादा नहीं होता है, वो नॉमिनल होता है। उसके अलावा किडनी फेलियर्स के दौरान भी थोड़ा सा वैल्यू का जो ck mb की वैल्यू होती है वो बढ़ी हो सकती है। कुछ हार्मोनल कंडीशंस हैं उसके दौरान भी ck mb की वैल्यू बढ़ी हो सकती है, लेकिन ये सारे सजेस्टिव नहीं होते Heart attack के। एक्चुअली इसका एक इंडेक्स होता है जिसके बेसिस पे डिसाइड किया जाता है कि वो Heart attack का सजेस्टिव है या नहीं। यहाँ पे जो टोटल सीके की वैल्यू है और ck mb का जो वैल्यू है उसका रेशियो देखा जाता है। तो अगर उसका इंडेक्स 2.5 से लेके 3 के बीच में है, that means वो heart damage, heart muscle damage हुआ है। वहीं पे अगर ये इंडेक्स इससे कम है तो ये Heart attack का सजेस्टिव नहीं होता है, रादर ये सजेस्ट करता है कि स्केलेटल मसल का डैमेज हो सकता है।
आ, तो जो ck mb के बाद अगर ये Heart attack का सजेस्टिव है जैसा कि मैंने बताया, लेकिन इससे सिर्फ इसी से कंफर्म नहीं किया जा सकता है। मैंने जैसा कि पहले भी बताया जो ट्रोपोनिन है वो ज़्यादा स्पेसिफिक है वो टेस्ट Heart attack के लिए। तो और भी जो एडिशनल टेस्ट होते हैं, ट्रोपोनिन है या इसके अलावा और भी कोई एडिशनल टेस्ट होता है तो उसको भी फॉलोअप में करवाया जाता है, वो आपके डॉक्टर डिसाइड करते हैं आपकी कंडीशन के हिसाब से। तो आज की वीडियो में हमने बात किया ck mb के बारे में, यानी कि जो CPK के तीन फॉर्म्स हैं उनमें से जो हार्ट के लिए स्पेसिफिक है, हार्ट मसल के लिए, यानी कि ck mb, हमने उसके बारे में बात किया। उसके अलावा जो CK या फिर CPK के बारे में जो डिटेल्ड डिस्कशन है उसके बारे में, वो टेस्ट क्या होता है उसके जो बारे में डिस्कशन है वो मैंने एक अपने अलग वीडियो में बनाया है CPK blood test के बारे में, आप उसको भी रेफर कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में ck mb के बारे में हमने जो डिस्कशन किया उसके बाद उम्मीद करती हूँ कि आपकी जो अंडरस्टैंडिंग इस टेस्ट के टुवर्ड्स वो काफ़ी बड़ी होगी। उसके अलावा भी अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं इस टेस्ट से रिलेटेड या फिर किसी तरीके का कोई सुझाव देना चाहते हैं तो हमारे कमेंट बॉक्स में जाके हमें ज़रूर बताएं। धन्यवाद।